नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपका टीशी टेलर चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जैसे कि अम्रेला मसीन है यह क्या हुआ हमने थोड़े मोटे कपड़े पर ज्यादा मोटे कपड़े पर चला दी तो उसके वज़ा से क्या हुआ इसकी सुई करना है क्योंकि होता है कि सटल में लड़ जाती है लड़के तूटती है तो उसके बाद जो है सटल घूम जाता है तो थोड़ा से वीडियो में हम आपको बताएंगे इसकी सटल टाइमिंग आप किस तरीके सट कर सकते हैं कभी भी यह प्रोब्लम है तुरां सटल जाएगी तो चलिए दोस्तों अच्छे से आपको बताते हैं सटल टाइमिंग इसकी कैसे सेट करते हैं तो वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेर कमेंट ज़रूर करिएगा तो दोस्तों जैसे कि हम इसको चला के आपको दिखा देते हैं है यह हमारी सिलाई भी इसने मसीन नहीं दी है तो अब हम इसकी सेटल टाइमिंग शेट करते हैं और कुछ भी आपको नहीं करना है तो शर्टल टाइमिंग तो देखे हम दांते खोल लाएं इसलिए ताकि उसके बाद ये खोलेंगे इसको इधर कर देते हैं अब देखे हम इसकी टाइमिंग सेट करते हैं तो ये देखे मैं आपको दिखा देते हूं धागा पड़ा हुआ है ऐसे ही आपको दिखाएंगे तो दिखे अब हम इसको चलाते हैं ये देखिए ये मसीन जो आए ये नहीं पकड रही धागा तो हमको क्या करना है ये वाले जो पेंच है इनको तीनों को लूच कर लेना है सटल पकड के लूच करना है आथ में नहीं लगना चाहिए पेंच कस उसके बाद अब हम देखिए अब आपको क्या करना है तो अब हमको क्या करना है ये देखिए हातों से आपको पकड लेना है इसको और सुई को उपर करना है और जो सुराक है ये जिसमें धागा पड़ा है ये देखिए ये आपका ये वाली जो नोक है ये वाली नोक इससे थोड़ आसा नीचे रहना चाहिए ये देखिए इस तरीके से और जब सुई उपर के लिए आए इस तरीके से इसको बिलकुल एक एमम बाहर निकालना है इस तरीक ऐसा है और इसका जो गया फाई बीच में यह वाला जो गया पाई यह वाला तो यह जो है एक एमम यह भी रहना चाहिए अगर इसको आप बहुत ज्यादा इधर कर देंगे तो धागा यह पकड़े नहीं पाएगा तो इसको पहुत है यह यह इस तरीके से अलका सा भीडा के ठीक है ना अब इसको पकड़े रहना है इस तरीके से अब आपको क्या करना है यह पेंच टाइट कर देना है पहले एक पेंच टाइट कर लेना है उसके बाद अब सारे पेंच टाइट कर देना है उसके बाद दूसरा पेंच और सटल को पकड़े रहे ना सटल घूम जाए पता चले हाथ पेंच कर लगे इसका धियान लगना है कसके इनको पेंच को टाइट कर लेना है अब देखिए यह देखिए इसने धागा उठा लिया अब यह जो है यह मसीन अफसाई हो गई है तो अब हम बूब इनको निकाल के फिर से लगाएंगे और यह सब बांद देते हैं इसका पटरी लगा देंगे इसमें एक ही पेंच था तो एक ही हम लगाएंगे एक पेंच से पटरी आराम से चलती रहती है अब देखिए बोबिन लगा के धागे को उपर निकालते हैं पहले तो पहले बूड लगा लेते हैं तो अब दिखिए इसने धागे को उपर कर लिया है ना अब हम चलाते हैं मसीन तो दिखिए अब हम चलाए लगाते है तो यह देखिए है ना चल ले ही बहतरी नब पेस्टिंग पे चला रहे हैं कपड़े भी चल लागे दिखाता हूँ तो दिखिए टांगा कितना साफ आ रहा है तो इस तरीके से आप दोस्तों इसको सही कर सकते हैं तो वीडियो दोस्तों अच्छा लगाओ वीडियो को लाइक शेर कमेंट जरूर करें चैनल पे पहली बारा हैं बेल आइकन आल पे जरू और क्लिक कर सप्राइब कर लें